महिला पहलवान खिलाड़ी इंसाफ की मांग को लेकर लगतार बारवे दिन भी धर्ना प्रदर्शन करती वी नजर आ रही है वहीं इसी दोरान देखा जाये तो ब्रिज बूशन सरन सिंग अपना बच्चाव करते वे अखलेश यादव को लेकर बयान देते हैं अखलेश यादव को ये कहते वे नजर आते हैं कि वो यहाँ पर सही फैसला करते हैं अखलेश यादव का समर्थन पाते वे ब्रिज बूशन सरन सिंग देखे जा रहे हैं ब्रिजबूशन सरन सिंग का कहना है कि समाजवादी पार्टी के नितुरित पर चलने वाले कई युवा यहां भारतिय कुष्टी में शामिल है ऐसे में उनके मागदर्शन पर चल रहे हैं और अखलेश यादव बखु भी जानते हैं कि मैं किस तरीके से यहां पर अध्यक्ष पड़ पर काम करता हुआ नजर आता हूं साफ तार पर ब्रिजबूशन सरन सिंग ने अपना बचाव करते वे, अकलेश यादव पर पंल जार दिया जिस दौरान यहाँ पर अकलेश यादव giा ना तो ब्रिजबूशन सरन सिंग के खिलाब दिखाई दिये और नहीं यहा ने ब्रेजबूशन सरन सिंग को लेकर कई खुलासे करती हुए नजर आती है नमस्कार में आजबिन खान और आप देख रहे हैं SPN 9 निउस डिम्पल यादव की बात की जायत वो अखलीश यादव से अलग सुर अपनाती हुए नजर आ रही है उत्यप्रदेश में निकायच चुनाव को देखते हुए अखलीश यादव जो सतर तक से साथ वहाँ पर वोट डालते हुए नजर आ रहे हैं जितनी यहाँ पर वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार समाजवादी पार्टी निकायच चुनाव में तो जीते ही एक महिला होने के नाति वो महिलाओं का समर्थन करती भी देखी जा रही है और कह रहे हैं निस्पक शुरूप से जाच होनी चाहिए ब्रिजबूशन सरन सिंग की गिरफतारी होनी चाहिए लेकिन वही दूसरी तरफ अकलेश यादम ने चुपी सादी हुई है वो क्यों ऐसा कुछ कहते हुए नजर नहीं आ रहे हैं तो यह सबसे बड़ा सवाल अभी बना हुआ है कि एक तरफ पतनी पहलवानों का समर्थन कर रही है तो वहीं अकलेश यादम अपनी चुपी साद लेकिन डिमपल यादम यहां पर कहती हुए नजर आ रही है कि इस बाहुबली के खिलाफ जांच होते वे उन्हें गिरफतार करना चाहिए अब यहां पर इस मुद्दे पर आपकी क्यार आए कि वाके ऐसा होना चाहिए क्योंकि बीती रात बहुत कुछ हंगामा हुआ उसके खिर म acetरशी कंथु और आपकी के वे थे वीती डंडर आपकी की रहां जर आपकी करना चाहिए उसमी जढेंस्वें सबो म bareषी है वे वे कि ए बी गवेले हुए जाय